मध्य प्रदेश के सागर में एक तरफ प्रदेश के मुखिया डॉक्टर मोहन यादाव का रीजुनल इंडस्ट्री कॉन्कलेब कारिकरम चल रहा है तो वहीं दूसरी ओर सागर के बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज के बाहर एक महिला की मौत के बाद जम कर हंगामा मचा हुआ और गुस्साए परिजनों ने BMC गेट के बाहर चक्का जाम कर दिया है परिजनों का आरोप है कि बीतिसाम महिला की मौत हो गई थी लेकिन CM के कारिकरम के चलते उन्हें महिला का सब नहीं दिया गया और आज चोरी छुपे महिला के सब का पोश्ट माटम करा दिया गया उध के बाद गुस्साए परिजन अब सडक पर उतराए है फश्ट किराए सोरूम न्यू बॉर्ण बेबी के लिए जरूरत की सारी चीजें अब एक ही छत के नीचे उपलब्ध बी आई एस एप्रूब्ड प्रडक्ट न्यू बॉर्ण बेबी की सौपिंग पर पाएं दस प्रत मेडिकल कॉलेज की बड़ी लापरवाही सामने आई है और इस दफा बुंदेल खंड मेडिकल कॉलेज के डॉक्टरों ने एक महिला की मौत के बाद उसे बेंटी लेटर सपोर्ट पर रख दिया और आला अधिकारी परीजनों को यह दिलासा देते रहे कि वह महिला जीबित है लेकिन आज सुबह अचानक महिला के सब को पोश्ट माटम के लिए भेज दिया गया जिसके बाद म्रतक महिला के परीजन उग्र हो गया और उन्होंने बीमसी गेट के बाहर जम कर हंगामा कर दिया और चक का जाम करते हुए संबंदित डॉक्टरों पर कारवाही की मांग कि चक का जाम अभी भी जारी है और प्रसासने कधिकारी म्रतक महिला के परीजनों को समझा इस देने का प्रियास कर रहे हैं लेकिन परीजन चक का जाम पर आड़े बैठे हैं इंजेक्शन लगाया है और वो अभी तक इस अभी तक सामने नहीं आई है इसके बाद हम लोग ने ठीक हम लोग बैठे हैं और आज आज इन लोग ने चुप चाप से किसी को ने बता जा के पुस्टमाटा में पहुच गए इसकी परिवी सन से पोचे हैं यह बताओ आँ आ सब्सक्राइब करते हैं तो आज हम लोग कुछ कर पाते हैं तो आज हम लोग कुछ कर पाते हैं आज हम लोग ने थोड़ा विवाद किया कि आप लोग ने हम लोग की लिए जात्ति की है ने डाक्टरों ने जबर जब जब आए उसको मारा है उसकी हमें कारवाई चाहिए जात चाहिए आज अगर जैसे हमारा कल से आप बोले हो सही है सही है सही है तो बैना पूछे इसको क्वैम क्यों करने रे हैं देया चैथ कब कडह के डीन हम हमें फिशल्य नहींerv हम लिए घर वाली यहां यहत अश्म lieuory न इन हैं इसलिए यह नहीं और उनको यह पता है कि हमारा यह पर स्टिक्रीए आगर हमाई की सीएम का कार्वे बात पहुचेगी तो बात और ज्यादा बढ़ जाएगी हम उनसे कल से बूल लुख रहे हैं जो चुट्टी दे देंगे पांच बजे कि बाद हमें क्या करना चुट्टी का दोसी किसको मान तो प्रवंदक को सीला जैन जिसके देख रेक में उसकी दवाई चल लए है जो इसको दोनों टाइम आके चेक कर रही है उसके किलाब हमें सकते से सकत कारवाई चाहिए बिना बताए उसका पूस्ट माटम के से किया जा रहा है नाम से जबकि हम से दीन ये कह रहा है कि बहुत तो स हमाई 15 साल की बच्ची है 15 दिन की 10 दिन की बच्ची है हम उसको भी साथ में लेकर जाएंगे हम उसको अपने दो हम दोनों मिट्टी का तेल डालेंगे और आगी लगा लेंगे अपने उसका उसके जम्मेदार ये पुलिस वाले जिन लड़कों का बचाव कर रहे जो 120 बता दें की बीते दिनों मकरोनिया रजाखेडी निवासी सुमन पतेल पती अमित पतेल को प्रसप के लिए बुंदेल खंड मेडिकल कॉलेज में भरती किया गया था जहां बीते दिन महिला ने एक बच्ची को जनम दिया और बीती साम महिला को ड्यूटी पर तैनात डॉक् बेंटी लेटर सपोर्ट पर रखा गया परीजनों का आरूप था कि प्रदेश के मुख मंतरी डॉक्टर मौहन यादव के कारिकरम के चलते महिला के सब को नहीं दिया गया है और उसके जीवेत होने की बात कही जा रही है लेकिन आज सुबह अचानक बेंटी लेटर से हटा कर महिला के सब को पोश्ट माटम के लिए भेज दिया गया और परीजनों को कानो कान खबर नहीं लगे लेकिन जब परीजनों को इसकी खबर लगी तो फिर बवाल मच गया और गुस्साय परीजनों ने बुंदेल खंड मेडिकल कॉलेज गेट के बाहर चक्का जाम कर दिया जिसमें एक महिला को अपनी जान से हात धोना पड़ा है सागर से राहुल सिंग ठाकुर के साथ ब्यूर रिपोर्ट सागर एक्सप्रेश ने उज़ फष्ट किराए सोरू नियू बॉर्न बेबी के लिए जरूरत की सारी चीजें अब एक ही छत के नीचे उपलब्ध बी क्रोन या